क्वेश्चन देखते हैं 28 नंबर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है त्रिभुज ए बी सी के अंदर ओ से भुजाओं, ओ कहाँ है, अंतः बिंदु है, त्रिभुज ए बी सी में अंतः बिंदु आपका ओ है, से भुजाओं BC, CA और AB पर क्रमशः लंब OD, OE और OF डाले गए हैं। सिद्ध करना है हमें इसे। चलिए देखते हैं, मैं एक त्रिभुज ले लेता हूँ, ठीक है, उसके बाद हम लोग फिगर की बात, यहाँ पे फिगर के बारे में देखेंगे। चलिए यहाँ पे ए बी सी एक त्रिभुज ले रहा हूँ। अच्छा, इस त्रिभुज के अंतः बिंदु एक ओ है, ठीक है, कहीं पे भी आप ले सकते हैं, अंदर कहीं भी ले सकते हैं, वो एक अंतः बिंदु है। तो इस बिंदु ओ से भुजा BC पर एक OD लंब डाला गया है, ठीक है, और क्या किया गया है, फिर आपको भुजा CA पर OE लंब डाला गया है, और फिर भुजा ओ से AB पर, भुजा AB पर OF लंब डाला गया है। ऐसे हम तीनों पे लंब डाल दिए और इसका नाम मैं दे देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे क्या है जी, OD है, यहाँ पे आपका OE है, CA पर OE लंब डाला गया है, और यहाँ OF है, O यहाँ है, F इसको बना देते हैं, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, यहाँ पे त्रिभुज की रचना कर देता हूँ, डॉटेड इसके साथ रेखा मिला मिला के, ठीक है, इनको डॉटेड कर दूंगा, ठीक है। ये हम लोग रचना में लिखेंगे इसलिए मैं इसको डॉटेड रखूंगा, यह तो दिया नहीं है ना चित्र में, तो ये मैंने इसको मिला दिया, ठीक है। चलिए अब मैं लिखता हूं क्या दिया हुआ है और क्या सिद्ध करना है। दिया है त्रिभुज ए बी सी में ओ अंतः बिंदु है, अंतः बिंदु है, बिंदु है। अच्छा, ओ डी लंब है BC पर, ओ ई लंब है ए सी पर, और OF लंब है AB पर। यह खींचा गया है, ठीक है, यह आपका बी है, आपको पता तो है ही। चलिए तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि ए एफ स्क्वायर प्लस में बी डी स्क्वायर प्लस में सी ई स्क्वायर बराबर O A square plus O B square plus O C square minus का ओ डी स्क्वायर माइनस का ओ ई स्क्वायर माइनस का माइनस का ओ एफ स्क्वायर, ठीक है। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, चलिए इसको साबित किया जाए। चलिए तो पहले रचना एक लेनी होगी ना, रचना में क्या लेंगे कि ओ ए, ओ बी तथा ओ सी को मिलाया, ठीक है, इन तीनों को मिलाया है ना रचना में, मैं बोला था शुरू में ही। चलिए प्रमाण अब इसका देखो, चूंकि आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे ओ ए एफ दिया है तो ए एफ दिया है तो हमें ये त्रिभुज लेके चलना होगा, त्रिभुज ए ओ एफ में। तो मैं यहाँ पे A F square, sorry A F square बराबर में लिख सकता हूँ। या देखो लंब अगर इसे मानूं तो कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर, यानी कि ओ ए का स्क्वायर माइनस में OF का स्क्वायर। समीकरण एक कैसा हुआ तो पाइथागोरस से, पाइथा पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। चलिए अब चलते हैं त्रिभुज। अब इसके अनुसार जब BD लिया है BD, तो मैं O, O sorry B O D में या ओ बी डी एक ही बात है यार, त्रिभुज बी OD में आता हूँ, बी OD में। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा बी डी स्क्वायर बराबर में ओ बी स्क्वायर यानी कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार यानी कि OD का स्क्वायर। समीकरण दो लेता हूँ, ये भी आपका पाइथागोरस प्रमेय से। अच्छा अब देखो यहाँ पे है सी ई, सी ई, तो मैं सी ई है तो मैं सी ओ ई में ले लेता हूँ। चलिए त्रिभुज सी ओ ई में, तो यहाँ पे सी ई स्क्वायर बराबर में हो जाएगा O C square, O C square minus का ओ ई स्क्वायर, ठीक है। चलिए यह समीकरण तीन हो गया पाइथागोरस प्रमेय से। बस तीनों को जोड़ दो, हमारा प्रूफ हो गया। समीकरण एक, दो तथा तथा तीन को जोड़ने पर, तीनों को जोड़ देते हैं। चलिए समीकरण एक, दो और तीन को जोड़ देते हैं। तो यहां से जोड़ोगे तो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं ए एफ स्क्वायर प्लस में बी डी स्क्वायर प्लस में सी ई स्क्वायर बराबर O A square plus O B square, plus वाले को पहले लिख देता हूँ, प्लस ओ सी स्क्वायर, और फिर इन तीनों को सजाकर एक ही बार लिख दो ना। पहले OD स्क्वायर को लिख देता हूँ, फिर हम लोग OE स्क्वायर को लिख लेते हैं, जैसे कि आपको प्रूव करना है ना, नहीं तो फिर एक लाइन लिखना पड़ जाएगा, माइनस OF स्क्वायर, तीनों लिख दिए एक एक करके। चलिए यह आपका प्रमाणित हो गया। तो बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन था, समझ गया, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो इस वीडियो में हम लोग इतना ही रहने देते हैं क्योंकि और चार क्वेश्चन बचे हुए हैं तो उसको नेक्स्ट पार्ट के लिए रखा जाए। टाइम बहुत कम बचा है, उसमें तो कंप्लीट होगा नहीं। तो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इस वीडियो को जरूर शेयर करेंगे, और जितने भी आपको वीडियो देखने हो सीधे डिस्क्रिप्शन में जाया करें। आपको एनसीईआरटी, भारती भवन, केसी सिन्हा सबके सॉल्यूशन आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। और प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलना, कमेंट तो जरूर करके बताना कि हमारे चैनल के वीडियो आपको कैसे लगते हैं। Thanks for watching the video.